Hello students, welcome to organic chemistry class. तो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Nucleophilic Aromatic Substitution Reaction के बारे में, और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे mechanism of Nucleophilic Aromatic Substitution Reaction के बारे में। तो डियर स्टूडेंट, इससे पहले हमने डिस्कस किया कि जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं वो कौन से रिएक्शन दिखाते हैं, वो दिखाते हैं इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। यानी आपके यहाँ पे रिंग पे कौन अटैक करते हैं, इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे अटैक करते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफाइल क्यों अटैक करते थे? Because आपका जो बेंजीन रिंग होता है वो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज होता है, और कोई भी इलेक्ट्रोफाइल यानी इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीशीज वहाँ पे इजीली अटैक करते थे। लेकिन ये था कि वो एडिशन रिएक्शन नहीं दिखाता था, बल्कि क्या दिखाता था, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दिखाता था। क्यों दिखाता था? In order to maintain it is aromaticity, अपने एरोमेटिक कैरेक्टर को मेंटेन रखने के लिए वो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दिखाता था। तो क्या, तो क्या ये Nucleophilic Substitution Reaction दिखा सकते हैं? तो हम ऐसे देख सकते हैं, ये आपका बेंजीन रिंग है, इसमें electron rich, pi electron density है, जिसको हम एरोमेटिक स्ट्रक्चर कहते हैं ना, pi electron density benzene ring में हाई है। और यहाँ पे आपका फॉर एग्जांपल आपके हाइड्रोजन से या कोई सब्स्टिट्यूशन कुछ भी हो सकते हैं। अब आपको न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक करना है। न्यूक्लियोफाइल का क्या मतलब है? इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज। तो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज क्या दूसरे इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज पे अटैक कर पाएँगे? तो आंसर होगा नो। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्शन होगा, तो यहाँ पे ये रिएक्शन हम कहेंगे पॉसिबल नहीं है। तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर हम इस इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज को क्या बनाएँगे, इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीशीज बनाएँगे। कैसे बनाएँगे? हम कुछ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इसके साथ क्या कर देंगे, अटैच कर देंगे, जिसकी वजह से अब ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है थोड़ी सी क्या हो जाएगी, बेंजीन रिंग में कम हो जाएगी, और तब क्या वहाँ पे न्यूक्लियोफाइल अटैक कर सकता है कि नहीं? तो आंसर है यस। इस टाइप के रिएक्शन हमने करके दिखाया है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग में कम हो जाती है और वहाँ पे न्यूक्लियोफाइल इजीली जब अटैक कर पाते हैं तो वो रिएक्शन उस कंडीशन में क्या हो जाते हैं, पॉसिबल हो जाते हैं। इसके लिए, इसके लिए हम पहले कुछ एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं।
जैसे पैरा नाइट्रो है ना, पैरा पेंट क्या है, नाइट्रो, ये क्लोरोबेंजीन है, पैरा पे इसका नाइट्रो है। तो अगर हम टेम्परेचर को 160 डिग्री रखते हैं, पीएच को 14 रखते हैं, यानी हाईली बेसिक कंडीशन रखते हैं, तो आपका हाइड्रोक्साइड इस क्लोरीन पे अटैक करते हैं, क्लोरीन वाले कार्बन पे अटैक करते हैं, तो यहाँ से फिर क्लोरीन को क्या करते हैं, डिस्प्लेस करते हैं, यानी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दिखा सकते हैं। यानी OH क्या है आपका, न्यूक्लियोफाइल है। न्यूक्लियोफाइल ने क्या किया, यहाँ पे अटैक किया इस बेंजीन रिंग पे। क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच है। अगर कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यहाँ पे अटैच नहीं होता है तो वहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं दिखाते हैं। अब हमने क्या किया, दो आपको इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यहाँ पे अटैच किए, एक नाइट्रो ग्रुप पैरा पोजीशन पे है, एक आर्थो पोजीशन पे, यानी दो दो हमने इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यहाँ अटैच किए। इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन डिफ्यूजन और ज़्यादा हो जाएगा आपका बेंजीन रिंग। तो उस समय आपको हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आपको टेम्परेचर रखना पड़ा एज कंपेयर टू 160, और पीएच सिर्फ 10 एज कंपेयर टू पीएच 14, और आपका रिएक्शन होने लगा, आपका हाइड्रोक्साइड न्यूक्लियोफाइल ने इसके अटैक किया और यहाँ से क्लोरीन निकल गया है ना, क्लोराइड के फॉर्म में। तो रिएक्शन यहाँ पे इजीली हो गया, इतना हार्श कंडीशन हमें अप्लाई करना नहीं पड़ा। लेकिन अगर हम तीन electron withdrawing group benzene ring के साथ अटैच करते हैं तो टेम्परेचर देखिए आपका 40 डिग्री सेल्सियस और पीएच सिर्फ 7 चाहिए, यानी न्यूट्रल पीएच ही चाहिए। तो यहाँ पे हाइड्रोक्साइड ने आपका जो वाटर ने, अब यहाँ हाइड्रोक्साइड तो नहीं होगा क्योंकि पीएच क्या है 7 है, तो वाटर ने यहाँ पे अटैक किया और यहाँ से क्लोरीन को क्या किया, डिस्प्लेस किया in the form of chloride, वो निकल गया, तो रिएक्शन और इजीली हो गया। यानी यहाँ से एक चीज़ हमने सीखा कि जितना हम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस एरोमेटिक रिंग के साथ अटैच करते हैं उतना इजीली उतना इजीली न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दिखाते हैं। एडिशन रिएक्शन यहाँ फिर भी नहीं दिखाएगा, क्यों? क्योंकि अगर यहाँ एडिशन करेंगे इसकी जगह पे तो ये डबल बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, डबल बॉन्ड ब्रेक होगा तो इसके एरोमेटिक कैरेक्टर लॉस हो जाएगा, तो इसके बारे में आप तो आपको सोचना ही नहीं है। अब ये क्या करेंगे, एक इस क्लोरीन को डिस्प्लेस करेगा कोई दूसरा ग्रुप आके, है ना, न्यूक्लियोफाइल इस क्लोरीन को क्या करेगा, इस ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ग्रुप को क्या करेगा, डिस्प्लेस करेगा। यानी एक ग्रुप आ रहा है, एक ग्रुप जा रहा है, यानी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। यानी यहाँ से क्लोरीन जा रहे तो वो लिविंग ग्रुप हो गया और वहाँ से न्यूक्लियोफाइल आ रहे तो वो इनकमिंग ग्रुप हो गया। यानी इनकमिंग ग्रुप ने आपके लिविंग ग्रुप को क्या किया, डिस्प्लेस किया, तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गया। तो आपको इतना याद रखना चाहिए, हमने एस एन टू मैकेनिज्म में पढ़ा था कि जितने इसके लिए आपको जो आपका इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल है वो गुड न्यूक्लियोफाइल होना चाहिए, है ना, और आपका जो ये क्लोरीन है वो गुड लिविंग ग्रुप होना चाहिए। इतना हमने थोड़ा सा आपको आइडिया दिया था, इतना एग्जैक्टली तो यहाँ नहीं होता है, फिर भी आप इतना सोच सकते हैं कि जो अटैक करने वाला ग्रुप है वो एक गुड न्यूक्लियोफाइल होना चाहिए एज कंपेयर टू आपका ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ग्रुप। ठीक, एक कंडीशन ये है। दूसरा, यहाँ पे एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा, जो आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो सिर्फ आर्थो एंड किस पोजीशन पे, पैरा पोजीशन पे ही आपका इस रिएक्शन को एक्सेलरेट कर रहा है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को, न कि ये मेटा पोजीशन पे। मेटा पोजीशन पे कोई हमें अभी रिएक्शन नहीं है यहाँ पे। तो इससे आपको अंदाज़ा होगा कि जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जब आर्थो और पैरा पोजीशन पे होते हैं तो आपका इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल आपके बेंजीन रिंग पे या एरोमेटिक रिंग पे अटैक करते हैं और जो वीक न्यूक्लियोफाइल ऑलरेडी वहाँ पे अटैच होता है तो उसको क्या करते हैं, डिस्प्लेस कर देते हैं और ओवरऑल रिएक्शन आपका Nucleophilic Aromatic Substitution रिएक्शन दिखाते हैं। तो ये एक सिंपल सा रिएक्शन हो गया। अब हम देखेंगे ये कैसे पॉसिबल है, है ना, ये रिएक्शन कैसे पॉसिबल, पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि आपका बेंजीन रिंग खुद इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है आ, और आपका न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है, तो और इसका मैकेनिज्म क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं, ये कैसे ये रिएक्शन मुमकिन होता है। इतना तो हमने जान लिया कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से ये रिएक्शन क्या हो जाते हैं, एक्सेलरेट हो जाते हैं। तो क्या इसका मैकेनिज्म जो है, क्या एस एन टू मैकेनिज्म है कि आपका इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है वो एक आपका गुड लिविंग ग्रुप कोई होगा तो उसको क्या रिप्लेस करते हैं, क्या इस टाइप का रिएक्शन है? तो क्या इसमें एस एन टू मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं? तो एस एन टू मैकेनिज्म में हमने प्राइमरी हैलाइड में देखा था ना, यहाँ पे आपका न्यूक्लियोफाइल यहाँ से अटैक करता था और यहाँ से आपका लिविंग ग्रुप निकल जाता था, एक ग्रुप आता था एक ग्रुप निकल जाता था, ठीक है। तो एस एन टू मैकेनिज्म वहाँ पे फॉलो करता है, यानी बैक साइड अटैक करता था, और ये कंडीशन था कि आपका बैक साइड ज़्यादा हिंडर नहीं होना चाहिए ताकि आपका न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन पे अटैक करे और वहाँ से लिविंग ग्रुप इजीली वहाँ से निकल जाए। तो ये रिएक्शन हमने डिस्कस किया है। तो क्या आपका एरोमेटिक कंपाउंड में ये रिएक्शन पॉसिबल है कि आपका न्यूक्लियोफाइल पीछे से अटैक करे और आपका लिविंग ग्रुप आगे से निकल जाए? तो यह क्या, यहाँ क्या पॉसिबल है?
तो ये आपका आंसर होगा नो। क्यों? क्योंकि आपका बेंजीन रिंग क्या है, खुद इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है। आपका न्यूक्लियोफाइल यहाँ इसके पीछे से आ, आ ही नहीं पाएँगे, क्योंकि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इतना हाई है वो इसको रिपल करेगा, और यहाँ पे आपका बेंजीन रिंग है जो इसको यहाँ पे आने ही नहीं देगा, तो बैक साइड तो इसका ब्लॉक है, तो यहाँ पे S N two reaction possible नहीं है, यानी एस एन टू मैकेनिज्म यहाँ फॉलो नहीं होगा। तो क्या ये एस एन वन रिएक्शन के मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं? फिलहाल जो हम जो अभी कुछ रिएक्शन हमने डिस्कस किया उसी के मैकेनिज्म को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ और मैकेनिज्म हम बाद में भी पढ़ेंगे। तो फिलहाल हम इसको कंपेयर करते हैं, क्या एस एन वन Mechanism यहाँ पॉसिबल है? तो इसका भी यहाँ फिलहाल यहाँ पे एस एन वन Mechanism को फॉलो नहीं करते। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि यहाँ पे हमने देखा एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल चाहिए, जबकि आपको पता है एस एन वन Mechanism जब हम पढ़ रहे थे वहाँ पे आपका न्यूक्लियोफाइल क्या होना चाहिए था, वीक होने, वीक होना चाहिए था, ठीक है। और rate of reaction proportional to होता है आपके इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल का, यानी न्यूक्लियोफाइल जितना कंसंट्रेशन होता है और रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही फास्ट होता है। तो क्या एस एन वन रिएक्शन हुआ? क्योंकि एस एन वन रिएक्शन में क्या होता था, एस एन वन रिएक्शन में रेट ऑफ रिएक्शन जो होता था वो इस न्यूक्लियोफाइल पे डिपेंडेंट नहीं करता था, वो independent of the nucleophile. Rate of reaction किस पे डिपेंड करता था? आपके सबस्ट्रेट पे ही, न्यूक्लियोफाइल पे ये डिपेंड नहीं करता था, वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। तो यहाँ पे तो न्यूक्लियोफाइल पे डिपेंड कर रहा है, तो इसका मतलब इसमें S N one reaction mechanism follow नहीं करते हैं। तो ये दोनों चीज़ हमने अब यहाँ पे डिस्कस कर लिया कि ना फ़िलहाल यहाँ पे एस एन वन हो रहा है जो हम अभी रिएक्शन के मैकेनिज्म को डिस्कस करने जा रहे हैं, ना वहाँ एस एन टू हो रहा है, ठीक है। क्योंकि एस एन वन अगर होता तो आपका लिविंग ग्रुप सॉरी आपका इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल वीक होना चाहिए था और रेट ऑफ रिएक्शन न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करना चाहिए था, ऐसा यहाँ पे नहीं हो रहा है, ठीक। और यहाँ पे एस एन टू भी नहीं होगा क्योंकि बैक साइड यहाँ पे अटैक पॉसिबल नहीं है because of electronic repulsion, ठीक है। अब हमने एक चीज़ यहाँ पे ऊपर वाले रिएक्शन से हमने देख लिया कि जितना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग सब्सटीट्यूएंट्स होते हैं जैसे नाइट्रो ग्रुप होते हैं, वो क्या करते हैं आपके एरोमेटिक रिंग को क्या करते हैं, एक्टिवेट करते हैं towards electrophilic sorry towards nucleophilic substitution reaction के तरफ, ठीक है। तो हमने थोड़ा सा हेमेट रिलेशनशिप आप थोड़ा सा याद करना कि अगर कोई भी रिएक्शन हो जिसमें आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप और रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करते हैं, तो इसका मतलब उसके रिएक्शन इंटरमीडिएट में जो भी इंटरमीडिएट होगा उसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगा, हाई होगा। ये हमने थोड़ा सा डिस्कस किया था। इसका मतलब जो भी ट्रांजिशन स्टेट यहाँ पे बन रहा होगा उस पर क्या होगा, उसकी वजह से क्या हो रहा होगा, आपके बेंजीन रिंग पे नेगेटिव चार्ज डेवलप हो रहा होगा। इतना हमें अंदाज़ा हो रहा है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप उस चीज़ को क्या कर रहे हैं, स्टेबलाइज कर रहे हैं। आपकी ट्रांजिशन स्टेट को इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या कर रहे हैं, स्टेबलाइज कर रहे हैं। इसका मतलब को यहाँ नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होगा जिसको इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या कर रहे हैं, स्टेबलाइज कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका जो ट्रांजिशन स्टेट है वो क्या हो रहा होगा, स्टेबलाइज हो रहा होगा। इतना हमें यहाँ से अब आइडिया मिल रहा है कि इसका जो रिएक्शन इंटरमीडिएट है उसमें शायद कोई नेगेटिव चार्ज या इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज इन्वॉल्व होता होगा। तो जो दो इम्पोर्टेंट फिलहाल जो हम दो इम्पोर्टेंट रिएक्शन मैकेनिज्म हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म और दूसरा जो है बेंजाइन मैकेनिज्म जिसमें एलिमिनेशन एडिशन मैकेनिज्म है। यहाँ से आपको आइडिया मिल रहा होगा कि इसमें पहले एडिशन होता होगा फिर एलिमिनेशन होता होगा, यहाँ पे फिर पहले एलिमिनेशन होता होगा फिर एडिशन होता होगा। इससे आपको थोड़ा सा आइडिया तो आया होगा। तो हम आज सबसे पहले जो डिस्कस करने जा रहे हैं the addition elimination mechanism, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं आपको बैक एक थोड़ा सा आपको बैक क्लास का जो क्लास में जो आप लोगों ने रिएक्शन किया है थोड़ा सा उसको रिकैप करना चाहूँगा। इस टाइप का रिएक्शन किया है अल्कीन का, जैसे कोई इस टाइप का अल्कीन है, यहाँ कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच है और से यहाँ फ्लोरीन अटैच है ना, आपका लिविंग ग्रुप हम फ्लोरीन रखते हैं, ठीक है। और यहाँ कोई न्यूक्लियोफाइल आपका यहाँ अटैक कर रहे हैं, तो यहाँ पे तो यहाँ क्या होता है, ये इसको फैसिलिटेट करते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इसको फैसिलिटेट करते हैं ऐसे। तो यहाँ से ऐसा रिएक्शन होता है, फिर आपका न्यूक्लियोफाइल पहले क्या हो गया, यहाँ पे ऐड हो गया, न्यूक्लियोफाइल इस पे ऐड हो गया ना, न्यूक्लियोफाइल ऐड हुआ, ये बॉन्ड अब टूट जाएगा, यहाँ पे अब डबल बॉन्ड बनेगा, ओ पे नेगेटिव चार्ज आएगा आपका, ऐसा कोई करने। फिर इसके बाद ये वापस यहाँ से यहाँ आते हैं, फिर यहाँ से यहाँ आते हैं, फिर आपका फ्लोरीन यहाँ से क्या हो जाते हैं, निकल जाते हैं। तो क्या बनेगा यहाँ पे प्रोडक्ट, तो यहाँ पे अब fluoride minus in the form of fluoride निकल जाएगा, और यहाँ पे आपका न्यूक्लियोफाइल आ गया, यहाँ पे अपना फिर से डबल बॉन्ड आ गया और फिर से सी डबल बॉन्ड हो। तो इस टाइप के रिएक्शन को हम क्या कहेंगे, पहले एडिशन हुआ फिर एलिमिनेशन हुआ, तो एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन हुआ। अब थोड़ा सा इसको हम आ, क्या करते हैं, कंजुगेट दो डबल बॉन्ड इसमें ऐड कर, एक डबल बॉन्ड तो था ना, इसमें आप दो कर तो आपका एरोमेटिक कंपाउंड्स हो गया। और यही कंडीशन हम रखते हैं फ्लोराइड वाला। देखो ये कैसे फैसिलिटेट करता है। अगर मैं इसको आर्थो पोजीशन पे रखता हूँ, सी डबल बॉन्ड ओ है ना, इस इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को मैं अगर आर्थो पोजीशन पे रखता हूँ तो क्या कर रहे हैं, आपका न्यूक्लियोफाइल है ये इस पे ऐसे अटैक करेगा, फिर ये पहले एडिशन करेगा, फिर यहाँ से यहाँ जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ जाएगा, जाएगा कि नहीं, तो यहाँ से ये ऐसे चला जाएगा। तो यहाँ पे फ्लोराइड है, फ्लोरीन है फॉर एग्जांपल, यहाँ न्यूक्लियोफाइल है। अब ये डबल बॉन्ड अपनी जगह है, ये डबल, ये वाला डबल बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ फिर डबल बॉन्ड बनेगा, यहाँ सी ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव, और ये वाला कंडीशन। फिर फिर से वही एलिमिनेशन कैसे होगा, यहाँ से यहाँ आएगा, यहाँ से यहाँ आएगा, और यहाँ से फ्लोराइड माइनस एफ नेगेटिव यहाँ से निकल जाएगा। फिर से क्या बना आपका एरोमेटिक रिंग, फिर से आ, इसने अपने एरोमेटिसिटी को क्या किया, गेन किया, सी डबल बॉन्ड ओ। तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस वाले रिएक्शन को क्या कर रहे हैं, फैसिलिटेट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ये रिंग से बाहर इसको क्या कर रहे हैं, ले जा रहे हैं, जिसकी वजह से आपका न्यूक्लियोफाइल इजीली अटैक कर पाते हैं बेंजीन रिंग पे, जबकि न्यूक्लियोफाइल वैसे तो अटैक नहीं कर पाते हैं आपके बेंजीन रिंग पे, क्योंकि खुद इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है। एक चीज़ और दूसरा, यहाँ पे आपका न्यूक्लियोफाइल जब अटैक करते हैं, फर्स्ट स्टेप जो होता है तो वो बहुत स्लो स्टेप होगा ना, क्योंकि आपका बेंजीन रिंग का एरोमेटिसिटी क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो ये स्लो स्टेप होगा। जो स्लो स्टेप होता है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है, याद रखना, हम आगे फिर डिस्कस करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपका लिविंग ग्रुप निकल जाता है इसमें, और वो फास्ट होगा क्योंकि वो एरोमेटिक करेक्टर को क्या कर रहे हैं, गेन कर रहे हैं। तो ये वाला रिएक्शन फर्स्ट स्टेप पे ही डिपेंड कर सकता है। अब थोड़ा सा मैं इस ग्रुप को मेटा पोजीशन पे रख के आपको समझाना चाहूँगा होता क्या चीज़ है। अगर इस चीज़ को मैं मेटा पोजीशन पे रखता हूँ तो क्या पॉसिबल है ऐसा? थोड़ा सा बस Mechanism से पहले आपको एक रिफ्रेशमेंट मैं करा रहा हूँ ताकि थोड़ा सा आपको ये इजी हो जाए। न्यूक्लियोफाइल है, अब मैं इस इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को कहाँ रखता हूँ, मेटा पोजीशन पे। आपका डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, आपका न्यूक्लियोफाइल यहाँ अटैक करेगा, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा, है ना, तो ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ रह रहा है, आपके रिंग में ही रह रहा है, तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है, आपका न्यूक्लियोफाइल यहाँ के यहाँ पे आके इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस रिंग में और बढ़ा रहा है, जिसकी वजह से ये रिएक्शन अब फिजिबल नहीं होता है, क्योंकि आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बाहर विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं। ठीक, ये हो गया मेटा का कंडीशन। अगर मैं इसको कहाँ पे रखता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल पैरा पे रखता हूँ, आर्थो पे तो हमने डिस्कस किया, मैं अगर पैरा पे रखता हूँ, इस इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को पैरा पे रखता हूँ तो क्या होता है, देखिए आपका न्यूक्लियोफाइल है, है ना, ये न्यूक्लियोफाइल ये यहाँ से यहाँ अटैक करेगा, फिर इसके बाद ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ शिफ्ट होगा, फिर ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बाहर रिंग से बाहर शिफ्ट होगा और ये यहाँ से चला जाएगा। मीन्स इसने अब इस नेगेटिव चार्ज को क्या किया, स्टेबलाइज किया, बाहर लिया रिंग से, रिंग से बाहर लिया, तो रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इतना नहीं हुआ ना, ये, ये अनस्टेबलाइज नहीं हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर डबल बॉन्ड आएगा, सी एच ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव। अब आपको पता है एडिशन हो गया, अब एलिमिनेशन भी होगा, है ना, यहाँ एलिमिनेशन होगा, ऐसे यहाँ से यहाँ चला जाएगा, इसके बाद ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा, इसके बाद यहाँ से यहाँ चला जाएगा, फ्लोरीन यहाँ से क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। जब फ्लोरीन निकल जाएगा तो फिर क्या बनेगा, ये अपने एरोमेटिक करेक्टर को गेन करेगा, न्यूक्लियोफिलिक वहाँ सब्सटीट्यूट, सब्सटीट्यूट ऑलरेडी हुआ होगा, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड और सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे आपका फिर से वही रिएक्शन ये कंप्लीट हो गया। तो मीन्स हमने यहाँ देखा कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अगर आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे होते हैं तो इस रिएक्शन को क्या करते हैं, फैसिलिटेट करते हैं। फैसिलिटेट कैसे करते हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को जो नेगेटिव चार्ज न्यूक्लियोफाइल के अटैक करने से रिंग पे क्रिएट हो रहा था उसको बाहर निकालते हैं और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को क्या करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं, या नेगेटिव चार्ज को क्या करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं आर्थो एंड पैरा पे, जबकि ये इफेक्ट पॉसिबल नहीं है एट मेटा पोजीशन। तो जो पहला स्टेप है, इन दिस फर्स्ट स्टेप क्या हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करते हैं carbon bearing the leaving group, जहां ऑलरेडी आपका लिविंग ग्रुप है, ऑलरेडी हमने अभी देख लिया, ठीक है। आ, इसके परपेंडिकुलर में ये इसको क्या करते हैं, अटैक करते हैं। फिर इसके बाद nucleophile attack from attack forms a resonance stabilized carbanion, जिसको हम मेजन हीमेर कॉम्प्लेक्स कहते हैं, एक साइंटिस्ट के नाम पे ही है। फिर इसके बाद सेकंड स्टेप शुरू होता है जहाँ पे लिविंग ग्रुप निकल जाता है और आपका ये हमने डिस्कस किया।
The incoming nucleophile क्या होना चाहिए? स्ट्रॉन्ग बेस होना चाहिए, क्योंकि वो वीक बेस को क्या करेगा? डिस्प्लेस करेगा। अगर ये स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो वो खुद बाहर निकल जाएगा, तो कोई रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। ये चीज़ आप यहाँ पे थोड़ा सा मैकेनिज्म को ही मैं समझाऊंगा पहले, थोड़ा सा तो आपको आइडिया आया है, अब थोड़ा सा एक मैकेनिज्म को लेके हम इसको डिस्कस करेंगे। से फॉर एग्जांपल ये वाला रिएक्शन, इसको अच्छे से आप समझने की कोशिश कीजिएगा। हम यहाँ पे जो डिस्कस कर रहे हैं इसके लिए हमें चाहिए आपके रिंग पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो कि स्टेबलाइज करेगा नेगेटिव चार्ज को, जो हमने पहले ही थोड़ा सा आपको आइडिया दिया, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने कार्बोनिल ग्रुप लिया था जो हमने अभी डिस्कस किया, और अब हमने लिया strong electron withdrawing group nitro group. अब कोई सबसे पहले क्या करते हैं, अटैक करते हैं आपका न्यूक्लियोफाइल किस पे, बेंजीन रिंग पे, तो उससे एक रेजोनेंस स्टेबलाइजर सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनते हैं, जो कि आपने इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में पढ़ा था कि सबसे पहले इलेक्ट्रोफाइल अटैक करते हैं, फिर वहाँ पे एक सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनता था, इरीनियम आयन कॉम्प्लेक्स बनता था। तो यहाँ पे एक रेजोनेंस स्टेबलाइजर सिग्मा कॉम्प्लेक्स या मेजिनहाइमर कॉम्प्लेक्स यहाँ पे बन जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोक्साइड ने इस क्लोरीन जहाँ पे ऑलरेडी आपका लिविंग ग्रुप अटैच है उस कार्बन पे अटैक किया, यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ डिस्प्लेस हो गई, तो यहाँ नेगेटिव चार्ज आ गया। अब इस नेगेटिव चार्ज को कौन स्टेबलाइज कर रहा है, आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। देखो ये यहाँ से यहाँ चला गया, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ चला गया, ये यहाँ से यहाँ चला गया, ये यहाँ से यहाँ चला गया। तो देखिए आपका आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे जो नेगेटिव चार्ज है उसको कौन स्टेबलाइज कर रहा है, आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। और इस यहाँ से यहाँ जो रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन होता है उसकी वजह से रेट ऑफ रिएक्शन थोड़ा सा फास्ट हो जाते हैं। ये जिस तरह से एरेनियम कॉम्प्लेक्स दिखा रहा था ना, इसी तरह से यहाँ पर भी ये रिएक्शन होता है, ठीक है। फिर सेकंड स्टेप में क्या होगा, इसको मैं थोड़ा सा फिर यहाँ पे एक स्टेप करके दिखाऊंगा ताकि आपको थोड़ा अगर यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है तो आपका से कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यहाँ पे अटैच है, वैसे हमने इस रिएक्शन को किया है ऑलरेडी, ठीक है। आपका फ्लोरीन है, यहाँ पे आपका ओ एच यहाँ पे अटैक कर रहा था ना, हाइड्रोक्साइड न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे ऐसे अटैक करता है। जो ही अटैक करते हैं सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे एक एडिशन रिएक्शन होता है। सबसे पहले क्या हुआ, एडिशन, तो ओ एच इस पे आ गया, ये आपका सिग्मा कॉम्प्लेक्स बन गया, क्योंकि आपका इनकमिंग जो न्यूक्लियोफाइल है सिग्मा बॉन्ड के थ्रू इस पे अटैच हुआ, तो यहाँ सिग्मा कॉम्प्लेक्स या मेजनहाइमर कॉम्प्लेक्स बन गया। फिर इसके बाद यहाँ पे इस कार्बन पे कौन सी चार्ज आ गया, नेगेटिव चार्ज आया कि नहीं, यानी हमने पहले डिस्कस किया था ना, हमने डिस्कस किया था शायद इसके इंटरमीडिएट में क्या बनता होगा, एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज बनता होगा, यानी नेगेटिव चार्ज वहाँ डेवलप होता होगा। देखो यहाँ नेगेटिव चार्ज डेवलप हो रहा है। अब इस नेगेटिव चार्ज को कौन स्टेबलाइज करेगा, आपका ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ऐसे, ठीक है। तो यहाँ क्या बनेगा, यहाँ पे इसका एक रेजोनेंस फॉर्म बनेगा, फ्लोरीन है, यहाँ ओ OH है, ठीक है। अब यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा, यहाँ अपनी पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ ओ पे नेगेटिव चार्ज आएगा और ओ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। इस तरह से इसमें रेजोनेंस होगा, डबल बॉन्ड एक यहाँ है एक यहाँ है। तो पहले एडिशन हुआ, इस तरह से इसमें बहुत सारा अभी रेजोनेंस फॉर्म हो सकते हैं जो मैंने इस स्लाइड पे दिखाया है, उसको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कौन सा रिएक्शन होगा, एलिमिनेशन होगा, किसका, आपका वीक न्यूक्लियोफाइल अब यहाँ से निकल जाएगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल ने यहाँ पे अटैक किया। वीक न्यूक्लियोफाइल कैसे निकल जाएगा, यहाँ से यहाँ वापस आएगा, यहाँ से यहाँ वापस आएगा और यहाँ पे से फ्लोरीन क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। तो क्या बनेगा, तो सेकंड स्टेप में आपका क्या हो रहा है, हाइड्रोक्साइड अब रह गया, प्लस एफ नेगेटिव यहाँ से निकल गया और यहाँ पे एन के साथ सिंगल बॉन्ड आ गया, यहाँ अपना डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पे ओ नेगेटिव है और यहाँ पे डबल बॉन्ड फिर से एस्टेब्लिश हो गया। ये अपने एरोमेटिक करेक्टर को फिर से क्या किया, गेन किया, ठीक है। तो इस तरह से ये रिएक्शन यहाँ पे पॉसिबल है। तो जैसे कि ये वाला रिएक्शन, ठीक है, यहाँ क्लोरीन लिया हमने, फ्लोरीन लिया। अगर यहाँ पे हम देखते हैं this product, product phenol is acidic, phenol आपको पता है एसिडिक है, हाईली एसिडिक होता है, and is deprotonated by the base, है ना। तो ये बेस में डीप्रोटोनेट हो जाएगा क्योंकि आपने बेसिक कंडीशन में इस रिएक्शन को किया, तो आपको जो प्रोडक्ट बनेगा शायद ऐसा बना होगा, ओ पे नेगेटिव चार्ज होगा। तो इसको थोड़ा सा हमें अपनी ओरिजिनल फॉर्म में लाने के लिए थोड़ा सा क्या करते हैं, एसिड मेकअप कहते हैं इसको, एसिड मेकअप करते हैं, थोड़ा सा एसिड कुछ डाल देते हैं, तो उससे क्या हो जाएगा, अब एसिड वहाँ पे डालते ही अब यहाँ पे क्या बनेगा, एच पॉजिटिव थोड़ा सा इस पर ऐड करते ही आपका ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज पे एच पॉजिटिव अटैक करेगा और आपका ये प्रोडक्ट मिल जाएगा।
ठीक है, तो हम इस तरह से इस रिएक्शन को कंप्लीट कर देते हैं। आप इस चीज़ को देख सकते हैं। तो यहाँ आपने नोटिस किया होगा कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, अ, क्या करते हैं, जो नेगेटिव चार्ज क्रिएट होता है because of the attack of the incoming nucleophile, उस नेगेटिव चार्ज को क्या करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं। तो अगर यहाँ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नहीं अटैच होता तो ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं था। ठीक है, तो फिलहाल आप इतना समझ सकते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, ऐसे इसको सम अप कर सकते हैं कि आपका अगर यहाँ पे लीविंग ग्रुप अटैच होता है तो और आपका इलेक्ट्रोफाइल आर्थो, अ, पोजीशन पे या, अ, आपका पैरा पोजीशन पे होता है, है ना, ये आपका आर्थो पोजीशन हुआ, ये आपका पैरा पोजीशन, कोई भी लीविंग ग्रुप होगा तो इन पोजीशन पे आपका ये जो ग्रुप हो जाते हैं ये इस रिएक्शन को क्या करते हैं, एक्टिवेट करते हैं, यानी एक्टिवेट टुवर्ड्स कहाँ, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पे। यानी अगर आपका electron withdrawing group ortho और पैरा पोजीशन पे होता है तो रेट ऑफ रिएक्शन, अ, क्या हो, हो जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं, because, because it activates the ring. क्योंकि अब आपने देखा था पहले इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर इन पोजीशंस पे होता था, होता था तो वो, अ, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को क्या करता था, फैसिलिटेट करता था। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस चीज़ को फैसिलिटेट कर रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पे एक नाइट्रो ग्रुप अटैच है, अ, with respect to para of the, uh, leaving group, तो ये एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स हो गया, एक्टिवेटेड, अ, फॉर्म हो गया, ये एक्टिवेटेड रिंग हो गया, इस पे इजीली न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा। अब यहाँ देखिए ये पैरा पोजीशन पे है, ये भी एक्टिवेटेड फॉर्म है, यहाँ पे क्या आर्थो मेटा पोजीशन पे है आपका, तो ये this ring is not activated towards nucleophilic substitution reaction, हम ये कह सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल लेंगे हम, है ना, कुछ एग्जाम्पल आप ले सकते हैं। ये है, ये क्या, ये रिंग एक्टिवेट है, तो सबसे पहले यहाँ देखिए yes it is activated because ortho and para position पे आपका नाइट्रो ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, तो आपका, अ, एन एच थ्री यहाँ पे अटैक करेगा, क्लोरीन को यहाँ से निकाल देगा, एन एच थ्री यहाँ पे अटैच हो जाएगा, है ना। फिर इसके बाद आपका, अ, यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा तो एन एच टू यहाँ रहेगा, एन अमोनियम क्लोराइड यहाँ से निकल जाएगा, तो 90% ये आपको प्रोडक्ट मिलेगा। इस चीज़ को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं खुद से, ठीक है। यहाँ पे देखो इनका न्यूक्लियोफाइल क्या है, sodium hydroxide means O H negative यहाँ पे अटैक करेगा, ये इस पे अटैक कर यहाँ से क्लोराइड निकल जाएगा, तो आपको ये प्रोडक्ट बनेगा। सिंपल सा रिएक्शन है, आपको एग्जाम में आ सकते हैं। आपको देखना है कंडीशन को कि यहाँ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो ये रिएक्शन पॉसिबल है, क्लोराइड को निकाल सकते हैं क्योंकि ये वीक बेस है as compare to ammonia, weak base है एज कंपेयर टू अमोनिया, ये क्योंकि स्ट्रॉन्ग होता है ये इसको डिस्प्लेस कर सकता है। फिलहाल आप इतना याद रखिए।
कुछ और रिएक्शन यहाँ देखिए, आपका ये प्राइमरी अमाइन है, यहाँ फ्लोराइड है, यहाँ से निकल जाते हैं, यहाँ पे फिर एन आर आएगा, है ना, ये निकल जाएगा, सिंपल सा रिएक्शन है। मिथॉक्साइड आयन यहाँ पे यहाँ फ्लोराइड को निकाल देगा, ये रिएक्शन हो जाएगा। देखिए इजी रिएक्शन है। ये भी कौन सा है, यहाँ पे ये न्यूक्लियोफाइल की तरह अमोनिया अमाइन ग्रुप, यानी जो प्राइमरी अमाइन है वो यहाँ से यहाँ अटैक करेगा, यहाँ से बी आर निकाल देंगे, तो ये वाला रिएक्शन आपको यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ रहा है ना, पॉजिटिव चार्ज यानी एक एच पॉजिटिव को लॉस करेंगे, कौन लेगा, एच पॉजिटिव को ओ एच, यानी वाटर निकल जाएगा एच टू ओ बन के, क्योंकि एच पॉजिटिव यहाँ से निकल गया, यहाँ से ओ एच है तो वाटर निकल जाएगा, तो एन एच आएगा, तो ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। तो इतना थोड़ा सा आपको याद रखना है। तो ये सिंपल सा मैकेनिज्म है, इस पहले एडिशन होता है फिर एलिमिनेशन होता है, इस चीज़ को आप कर सकते हैं। इस वाले रिएक्शन को भी देखिए, तो यहाँ पे आपका यहाँ पे देखिए एजाइड यहाँ पे अटैक कर रहे हैं एज ए न्यूक्लियोफाइल, ठीक है, एजाइड बोलते हैं इसको। तो एजाइड फ्लोराइड यहाँ पे जहाँ फ्लोरीन अटैच है वहाँ पे अटैक कर रहे हैं कार्बन पे, ये यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, एजाइड यहाँ ऐड हो गया, पहले एडिशन हुआ। यहाँ देखिए इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए, द एडिशन स्टेप है यानी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। मैंने पहले ही कहा था जो पहला स्टेप होता है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। क्यों? क्योंकि ये सबसे स्लोवेस्ट स्टेप होता है, slowest step rate determining step होता है। स्लो क्यों होता है? बिकॉज यहाँ पे इसकी एरोमेटिसिटी लॉस हो रही है, तो अपने एरोमेटिक कैरेक्टर को ये आसानी से तो लॉस नहीं करेगा ना, तो इसलिए रिएक्शन क्या है, स्लो स्टेप है। फिर इसके बाद सेकंड स्टेप में आपका लिविंग ग्रुप निकल रहा है, एरोमेटिक कैरेक्टर को गेन कर रहे हैं, तो यहाँ पर फास्ट स्टेप होता है, तो ये रेट ऑफ रिएक्शन पे असर नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए फ्लोराइड, इस चीज़ को मैंने यहाँ ज़बरदस्ती इस एग्जाम्पल को आपको समझाने के लिए रखा है। Fluoride accelerate this step because it is very electronegative. तो एक कंफ्यूजन सबके मन में यहाँ पे रहते हैं कि हमने एस एन टू रिएक्शन में पढ़ा था कि जितना गुड लिविंग ग्रुप होता है उतना रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट होता है, गुड लिविंग ग्रुप। और हमने ये देखा था फ्लोरीन में rate of reaction S N two mechanism बहुत स्लो होता है because fluorine is not a good leaving group, ये गुड लिविंग ग्रुप नहीं है। फ्लोराइड जो एटम है, फ्लोरीन जो है वो गुड लिविंग ग्रुप नहीं है, लेकिन यहाँ देखिए ये तो एक गुड लिविंग ग्रुप की तरह बिहेव कर रहा है। इस चीज़ को आपको समझना है कि यहाँ क्यों ये एक अच्छा गुड लिविंग ग्रुप की तरह बिहेव कर रहा है। हमें दिखने पे लग रहा है ना फ्लोराइड इजीली यहाँ पे रिएक्शन को क्या करता है, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करता है। तो जो हमने कंसेप्ट अभी सोच रहे हैं वो टोटली क्या है, रॉन्ग कंसेप्ट है कि फ्लोरीन कि वीक, ये वीक लिविंग ग्रुप है तो रेट ऑफ रिएक्शन स्लो होना चाहिए। तो ये जो कंसेप्ट है यहाँ पे, यहाँ पे मतलब Nucleophilic Aromatic Substitution Reaction में एक रॉन्ग कंसेप्ट है हमारा। इस चीज़ को क्लियर करने के लिए मैंने इस एग्जांपल को यहाँ पे रखा है। तो यहाँ इस चीज़ को रखने का क्या मतलब है कि rate is equal to, rate is equal to किस पे डिपेंड करते हैं, रेट ऑफ दिस पे, यानी आपका न्यूक्लियोफाइल और आपके ये सबस्ट्रेट पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। यानी एडिशन ऑफ न्यूक्लियोफाइल पे, न कि रिमूवल ऑफ लिविंग ग्रुप पे ये अटैक करते हैं। इस चीज़ को आप समझना है। यानी जो आपका सबसे स्लोवेस्ट स्टेप होता है उसमें कौन सी चीज़ इन्वॉल्व होता है वही रेट ऑफ रिएक्शन पे क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन को या इंक्रीज करते हैं या डिक्रीज करते हैं। लेकिन जो आप फ्लोरीन की बात कर रहे हैं, क्या ये गुड लिविंग ग्रुप है या वीक लिविंग ग्रुप, वो तो रेट ऑफ रिएक्शन में इन्वॉल्व ही नहीं हो रहा है। जब ये इसको अपना कौन सा प्रॉपर्टी दिखाना था, लिविंग ग्रुप का प्रॉपर्टी दिखाना, तो वो तो rate of rate determining step में तो है ही नहीं, ठीक है। तो आपका चाहे गुड लिविंग ग्रुप हो, वीक लिविंग ग्रुप हो, है ना, वो उससे इस, इसके रेट ऑफ रिएक्शन पे कोई लेना देना नहीं है। कौन सा Nucleophilic Aromatic Substitution Reaction पे लिविंग ग्रुप का कोई रोल नहीं है। क्या वो गुड लिविंग ग्रुप है, क्या वीक लिविंग ग्रुप है या पुअर लिविंग ग्रुप है, उसका इससे कोई लेना देना नहीं है। ये चीज़ आपको क्लियर करना है, ठीक। अब यहाँ पे फ्लोरीन क्यों बढ़ाता है फिर रेट ऑफ रिएक्शन को, जब ये गुड लिविंग ग्रुप नहीं है? तो ये इसलिए बढ़ाता है क्योंकि फ्लोरीन है हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, और ये इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा तो इस कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर को क्या करेगा, बढ़ाएगा ना। ये कार्बन है, फ्लोरीन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इन, ये अट्रैक्ट कर रहा है, तो यहाँ कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज इजीली डेवलप होगा ना, तो कोई भी न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक करेगा ना, तो इसीलिए ये न्यूक्लियोफाइल को फैसिलिटेट करते हैं इस रिंग पे अटैक करने के लिए। तो इसीलिए रेट ऑफ रिएक्शन फ्लोरीन क्या करते हैं, इंक्रीज करता है, because of it is electronegativity, not because of it is poor leaving group और गुड लिविंग कैरेक्टर, ठीक। अब एक, अ, यहाँ पे, हाँ, इस चीज़ को मैंने यहाँ थोड़ा सा समाप्त करके रखा है। इस चीज़ को आपको याद रखना है कि जो aromatic electro, aromatic Nucleophilic Substitution Reaction है वो दो स्टेप, अ, प्रोसेस है, जिसमें फर्स्ट स्टेप जो होता है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है और दूसरा स्टेप वो हमारे लिए कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। फर्स्ट स्टेप क्यों स्लो स्टेप है, because, a, aromaticity इसका डिस्टर्ब हो जाता है। सेकंड स्टेप फास्ट क्यों है, एरोमेटिसिटी इसमें गेन हो जाती है।
जो लिविंग ग्रुप का असर है वो फर्स्ट स्टेप में ही वो इफेक्टिव होता है, न कि जब वो ब्रेक हो रहा है, लीव कर रहा है, उस समय उसका कोई रोल नहीं हो रहा है। तो कितना वो गुड लिविंग ग्रुप है उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, इस चीज़ को आपको याद रखना है। तो ये चीज़ हमने पूरा डिस्कस किया, इसको आप थोड़ा सा देख सकते हैं। और आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव जो एलिमेंट्स होता है वो स्टेबलाइज करता है एनायनिक इंटरमीडिएट को, इसीलिए वो रेट ऑफ रिएक्शन को थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं। यहाँ पे एग्जांपल थोड़ा सा हट के दिया गया है। देखिए यहाँ पे इस बेंजीन रिंग पे दो फ्लोरीन अटैच है एक दूसरे के पैरा पे, फिर भी यहाँ पे कोई electron withdrawing, strong electron withdrawing group इस रिंग पे अटैच नहीं है, फिर भी इसमें ये रिएक्शन हो रहा है। क्यों हो रहा है? बिकॉज आपका फ्लोराइड जो है इस नेगेटिव चार्ज को because of minus I effect की वजह से इसको क्या कर रहे हैं, स्टेबलाइज कर रहे हैं, तभी यहाँ पे ये रिएक्शन पॉसिबल होता है। वरना हमारे हिसाब से तो फ्लोरीन बहुत ही पुअर लिविंग ग्रुप है, ये रिएक्शन नहीं होना चाहिए ना, लेकिन यहाँ पे उसका कोई लिविंग ग्रुप से लेना देना नहीं है। हमें ये जो नेगेटिव चार्ज यहाँ पे आ रहा है बेंजीन हेमर कॉम्प्लेक्स में, उस नेगेटिव चार्ज को कोई भी ऐसा ग्रुप हो जो इसको क्या करे, स्टेबलाइज करे, इसीलिए यहाँ पे रिएक्शन पॉसिबल होता है। तो स्टूडेंट्स आज इतना पढ़ते हैं। तो आपने देखा कि आपका aromatic compound nucleophilic substitution reaction दिखा सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि आपके आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच होना चाहिए, क्योंकि जो न्यूक्लियोफाइलिक फिलिक अटैक की वजह से जो नेगेटिव चार्ज इंटरमीडिएट बनते हैं या जो आपका सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनते हैं, उस नेगेटिव चार्ज को कौन स्टेबलाइज करते हैं? आपके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो कि अटैच होते हैं आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। अगर नहीं होते हैं तो यहाँ पे रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहाँ पे न्यूक्लियो न्यूक्लियो न्यूक्लियोफाइल और electron density of the benzene ring एक दूसरे को रिपल करेगा और ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगा। और ये अगर आपका electron withdrawing group meta position पे अटैच होता है तो वहाँ पे भी रिएक्शन पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि नेगेटिव चार्ज को मेटा पोजीशन पे आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप स्टेबलाइज नहीं कर पाते हैं। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो फिर से आप व्हाट्सएप पे या आप गूगल क्लासरूम के कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए थैंक यू वेरी मच.